Hello friends, NIT Jamshedpur में 2024 में Admission लेने के लिए आप सभी को कितनी रैंक चाहिए JEE Mains में, यहाँ पर परसेंटाइल के लिए भी डिस्कस करेंगे आगे इसी वीडियो के अंदर। सो पहले रैंक मैं आपको एक्यूरेट बताऊंगा कि कितने रैंक पे आपका 100% Admission हो जाएगा NIT Jamshedpur के। आप सभी के लिए बात कर रहा हूँ यहाँ पर, चाहे जनरल कैंडिडेट्स हो गए, E W S, O B C, S C, S T, P W D, female, gender neutral, home state, other state candidate, सबके लिए। और यहाँ पर जो है मैं सभी प्रोग्राम और ब्रांचेस की बात कर रहा हूँ जो भी NIT Jamshedpur के अंदर है, सिर्फ कंप्यूटर साइंस या किसी एक ब्रांच की बात नहीं कर रहा हूँ। कितने रैंक पे आपको 100% Admission हो जाएगा। वीडियो और परसेंटाइल के लिए भी बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पर परसेंटाइल अभी बताना भी पॉसिबल नहीं है, और अगर होगा तो क्या होगा वही बताऊंगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो, जो सबसे पहली ब्रांच है वो है सिविल इंजीनियरिंग। बीटेक में सिविल कोटा एचएस यानी कि होम स्टेट, यहाँ पर होम स्टेट यानी कि जिन, जिन्होंने भी ट्वेल्थ किया है झारखंड से, झारखंड में है जमशेदपुर, और जिन्होंने ट्वेल्थ किसी अदर स्टेट से किया है तो उनका ओएस आएगा, इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा। सीट टाइप ओपन यानी कि जनरल कैंडिडेट्स, और लास्ट में क्लोजिंग रैंक है 44,000, तो आपको इतनी ही रैंक लेकर आनी है। बट परसेंटाइल की अगर हम बात करें तो अभी बताना सही नहीं है, क्योंकि अभी सेकेंड अटैम्प्ट बचा है। सेकेंड अटैम्प्ट में अगर एक भी स्टूडेंट एक्स्ट्रा बैठता है, मतलब कि ऑब्वियसली, अ, बैठेगा, ज़रूर बैठेंगे यार, अपीयर एक्स्ट्रा होंगे, सो यहाँ पर आपका पूरा परसेंटाइल जो है ना चेंज हो जाएगा। इसीलिए मैं अभी परसेंटाइल नहीं बता रहा हूँ। फिर भी एक अप्रोक्स आइडिया के लिए आप ये समझो 96 प्लस परसेंटाइल आपको चाहिए होगी यहाँ पर 96.5 के अराउंड, अ, सिविल के लिए। बट अभी बताना सही नहीं है, आप बस इसलिए क्योंकि परसेंटाइल अभी, अभी आपके पास सिर्फ है इसीलिए बता रहा हूँ। फीमेल के लिए 52,000, P W D, E W S, देखो रैंक तो यही होंगी, ऊपर नीचे हो सकता है, बट परसेंटाइल चेंज हो सकता है, वो सेशन 2 के बाद ही पता चलेगा एक्यूरेट, ये एक बता रहा हूँ। यहाँ पर आप अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो। अदर स्टेट के लिए बात करें 34,000, फीमेल 43,000, तो अदर स्टेट के लिए देखो 97.5 लेकर चलो एक सेफ साइड के लिए परसेंटाइल की बात करें। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़, जितनी भी कैटेगरीज हैं आपको हाई रैंक चाहिए है जनरल के अकॉर्डिंग, इस बात आप ये नोटिस कर रहे होगे, तो वो कैटेगरी रैंक कट ऑफ है, उनके अंदर सिर्फ कैटेगरी कैंडिडेट्स ही काउंट होते हैं, वो मैं आगे आपको समझाऊंगा। सीएस का एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, होम स्टेट को 10,000 चाहिए तो अप्रॉक्स यार 99.3 के अराउंड आप एक आइडिया है, अगर थोड़ा अगर ज़्यादा स्टूडेंट्स अपीयर होते हैं सेशन 2 में एक्स्ट्रा तो ये पूरा चेंज हो जाएगा, बट रैंक इतना ही आप टारगेट लेकर चलो अप्रॉक्स 10,000। बट ई डब्ल्यू एस को 1900 चाहिए, तो आप बोलोगे जनरल से भी हाई क्यों, तो इसमें इसके अंदर सिर्फ ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स ही काउंट हो रहे हैं। सेम ओ बी सी के, के लिए भी यही सीन है, एस सी के लिए भी। तो ये बात मैं हर वीडियो में बताता हूँ, एंड यहाँ पर आप अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो जिस भी ब्रांच या कैटेगरी का देखना चाहते हो। अदर स्टेट के लिए बात करें 8200, फीमेल 13,000। सो एक चीज़ और बताऊंगा, NIT Jamshedpur यार देखो one of the best N I Ts में से आता है, स्पेशली प्लेसमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी NIT है। अगर आप टॉप 10 एन आई टीज़ उठाकर देखो, टॉप इवन टॉप 5 में रहता है ये NIT Jamshedpur, NIT Warangal Rourkela के कंपैरिजन में आता है, बहुत अच्छा है। बट एन आई आर एफ में तो इस साल निकाल ही दिया है। और अगर इसकी प्लेसमेंट्स जाननी है तो पिछले 3 साल की ब्रांच वाइज मैंने कर रखी हैं, जाकर देख सकते हो, प्लेसमेंट वाले प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी।
इलेक्ट्रिकल की बात करें यहाँ पर होम स्टेट कैंडिडेट्स को 23,000 चाहिए, फीमेल को 35,000 चाहिए। परसेंटाइल बताना कोई बड़ी बात नहीं है, यहाँ पर मैं आपको ओरली बता सकता हूँ, बट परसेंटाइल मैं अभी फिर बता रहा हूँ कितने स्टूडेंट अपीयर होते हैं उस पर चेंज हो जाता है। रैंक तो यार इतनी रहेगी जितनी चाहिए है। एंड अब अदर स्टेट इलेक्ट्रिकल के लिए बात करें 18,000 है, फीमेल 27,000। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ और, ये राउंड वन के लिए बता रहा हूँ मैं, और तो अगर थोड़े बहुत रैंक से आपका रह जाता है तो टेंशन वाली बात नहीं है। छः राउंड होते हैं, उसके बाद दो स्पेशल राउंड भी आते हैं, तो टेंशन वाली बात नहीं है। एंड इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की बात करें, होम स्टेट 17,000, फीमेल 27,000। आप जिस भी ब्रांच या कैटेगरी का देखना चाहते हो अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो। एंड वीडियो फास्ट लग रही है तो स्लो करके भी देख सकते हो। और यहाँ पर देख सकते हो आप इसके या देखो इसके ऊपर तीन चार एन आई टीज़ हैं, उनके लिए भी मैंने कर दी हैं, जैसे NIT वारंगल हो गया, त्रिची हो गया, इन सब की आप जाकर देख सकते हो, रिसेंट अपलोड में मिल जाएंगी। अदर स्टेट के लिए देखो 12,000, और ऑब्वियसली यार अदर स्टेट के लिए कंपटीशन बहुत टफ रहता है, इस बात का ध्यान देना है। और अगर किसी को डाउट है होम स्टेट या अदर स्टेट में क्या डिफरेंस है, आप किस कैंडिडेट के अंदर आते हो, मतलब किसके अंदर आते हो, किस कोटा में, तो सिंपली देखो आप ट्वेल्थ आपने किस स्टेट से किया है, अगर आपने जिस स्टेट से किया है और उस स्टेट में NIT है तो आप समझ जाओ आपके लिए होम स्टेट है। नेक्स्ट यहाँ पर जो ब्रांच है engineering and computational mechanics 25,000। मैं यहाँ पर बोर्ड की बात नहीं कर रहा, सीबीएसई हो या कोई भी बोर्ड हो, आपका स्टेट मैटर करता है यहाँ पर। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो अदर स्टेट 17,000, काफ़ी मतलब ऐसा ही जमशेदपुर एक NIT Jamshedpur एक ऐसी NIT है ना कि आप एन आई आर एफ हो गया नॉर्मल रैंकिंग में इसको नहीं देखते, मतलब लोग इसको हल्के में लेते हैं, बट ऐसा है नहीं है, बहुत अच्छी NIT है। मैकेनिकल की बात करें होम स्टेट फीमेल के लिए देख सकते हो 43,000 के लिए है, E W S, E W S female, O B C, O B C female, O B C P W D, and यहाँ पर आप अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो। और इसके बाद जितने भी एन आई टीज़ हैं, triple I T, G F T I, I I T, सबके लिए करूँगा मैं, तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कर देना। Other state 25,000, female 37,000। So यहाँ पर आप देख सकते हो। एंड बात करें यहाँ पर मेटलर्जिकल एंड मटेरियल्स इंजीनियरिंग के लिए तो होम स्टेट 43,000, फीमेल 56,000 के अराउंड है। सो ये सारी JEE Main के लिए आपको रैंक इतनी लानी है। एंड जब आपको फाइनल स्कोर कार्ड मिलेगा सेशन टू के बाद तो उसके अंदर आपकी कैटेगरी रैंक भी लिखी होगी, तो आपके उस टाइम तो पूरा ही डाउट क्लियर हो जाएगा अगर अभी भी आपको डाउट है तो। अदर स्टेट देखो 38, फीमेल 44, तो आप यहाँ पर अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो। एंड सिर्फ कट ऑफ ही नहीं, placements, fees structure, admission process, ranking, reviews, इन सब पे वीडियोस मैं डेली लेके आता हूँ। प्रोडक्शन की बात करें यहाँ पर 47,000, ये देखो किसी भी ब्रांच को आप यहाँ पर ख़राब में मत लेना, इसकी एक बार प्लेसमेंट जाकर देखो, अगर नहीं पता तो बहुत अच्छी प्लेसमेंट रेट है स्पेशली, जो कि होना भी चाहिए अच्छा। इसके अदर स्टेट के लिए 34,000 फीमेल, देखो इसकी कट ऑफ बहुत लो रहती हैं, वैसे तो हाई हैं बट टॉप एन आई टीज़ के अकॉर्डिंग काफ़ी लो रहती हैं। इसकी कट ऑफ बिल्कुल एवरेज एन आई टीज़ जैसी हैं, क्योंकि लोग यार जानते नहीं है इसके बारे में ज़्यादा, बट बहुत अच्छी NIT है।
यहाँ पर सारी ब्रांचेस कंप्लीट हो जाती हैं। वीडियो पसंद आई या इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं डेली लेके आता हूँ। कोई इंपॉर्टेंट वीडियो आप मिस ना करो, इसीलिए कुछ भी पूछना या बताना हो कमेंट्स में पूछो या फिर इंस्टाग्राम पर भी। मेरे इंस्टाग्राम आईडी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। मिलते हैं कल की एक और ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।